नमस्ते मेरे प्यारे दोस्तों, इस चैनल पर डेली सुबह एक और वीडियो अपलोड करते हैं जिसमें बिहार एसएससी में अब तक पूछा गया सभी प्रश्नों का सब्जेक्ट वाइज स्टडी कर रहे हैं। साथ में वीवीआई एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी बता रहे हैं जो आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति उपयोगी है। इस सीरीज में मार्केट के सभी महत्वपूर्ण पब्लिकेशन के सेटों का फास्ट प्रैक्टिस करेंगे, यानी कोई भी एक्स्ट्रा फैक्ट्स इसमें अभी नहीं बताएंगे। और इसमें कुल पचासी क्वेश्चन जीके और science का सिर्फ पचासी क्वेश्चन को देखेंगे। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद डैश में उल्लेखित है कि राष्ट्रपति एंग्लो इंडियन समुदाय के दो सदस्यों को लोकसभा में नाम निर्देशित कर सकते हैं, यह समुदाय का प्रतिनिधित्व पर्याप्त न हो। सिंपल है कि लोकसभा में जो दो सदस्यों का इसमें नामित किया जाता है राष्ट्रपति के द्वारा, वो किस अनुच्छेद में है? तो इसका करेक्ट आंसर है अनुच्छेद तीन सौ इकतीस में है। और राज्यसभा में कितने सदस्य को मनोनीत किया जाता है? तो बारह सदस्यों को मनोनीत किया जाता है। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में राष्ट्रीय जूट नीति का सूत्रीकरण किया गया था? इसका उद्देश्य उत्पादकता में वृद्धि, गुणवत्ता में सुधार और जूट किसानों को अच्छी कीमत सुनिश्चित करना है और प्रति हेक्टेयर उपज में वृद्धि करना था। तो ये कब हुआ था? दो हज़ार पाँच में ना, कब? दो हज़ार पाँच में राष्ट्रीय जूट नीति का सूत्रीकरण किया गया था। नेक्स्ट है कि पार्टी में गुब्बारे फुलाने के लिए निम्नलिखित में से किस अक्रिय गैस का उपयोग किया जाता है? तो गुब्बारे फुलाने के लिए इसमें हीलियम गैस का उपयोग किया जाता है। प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किस वर्ष किया गया था? तो पहला राष्ट्रमंडल खेल हुआ था, ये हुआ था उन्नीस सौ तीस में। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस महासागर का सबसे गहरा बिंदु जाबा गर्त है? तो जाबा गर्त किस सागर में है? तो जाबा गर्त है ये हिंद महासागर का है। और दुनिया का सबसे गहरा बिंदु है वो प्रशांत महासागर में है, मरियाना गर्त है। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के अनुसार देश के नागरिकों को प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता संरक्षण का अधिकार प्राप्त है? तो यह अनुच्छेद इक्कीस में है। इसका करेक्ट आंसर हो गया डी। नेक्स्ट है कि भारत सरकार की आयुष्मान भारत योजना के तहत एक परिवार को मिलने वाली वार्षिक स्वास्थ्य कवर की राशि कितनी है? यानी आयुष्मान भारत में कितनी राशि दिया जाता है? तो सालाना पाँच लाख रुपया दिया जाता है। नेक्स्ट है, केरल में मनाया जाने वाला ओनम नामक भारतीय त्यौहार कितने दिनों तक मनाया जाता है? तो ओनम त्यौहार मनाया जाता है दस दिनों तक। नेक्स्ट है कि बनारस के इनमें से किस राजा को सत्रह सौ इक्यासी में वारेन हेस्टिंग्स द्वारा गिरफ्तार किया गया था? तो वारेन हेस्टिंग्स द्वारा गिरफ्तार किया गया था ये चैत सिंह को। इसका करेक्ट आंसर हो गया बी। नेक्स्ट है, नवंबर दो हज़ार बीस में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इनमें से किस राज्य में शांति की प्रतिमा यानी स्टैच्यू ऑफ पीस का अनावरण किया था? तो शांति का प्रतिमा अनावरण किया था ये राजस्थान में। नेक्स्ट है कि जब रक्त प्रवाह में कैल्शियम की मात्रा अधिक हो जाती है तो मनुष्यों में निम्नलिखित में से किस ग्रंथि द्वारा कैल्सीटोनिन हार्मोन का स्राव होता है? तो कैल्सीटोनिन हार्मोन का स्राव होता है थायराइड ग्रंथि के द्वारा। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में गांधी इरविन समझौता हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 1931 में हुआ था, है ना, गांधी इरविन समझौता 1931। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित शख्सियतों में किसे भारत में पिछड़े वर्गों और जातियों के प्रवक्ता के रूप में वर्णित किया जा सकता है? तो पिछड़े वर्ग और जातियों के प्रवक्ता के रूप में वर्णित किया जा सकता है किसको? डॉक्टर ए बाबा साहेब अंबेडकर को। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 14, ये जो अचंत शरत कमल है, यानी शरत कमल अचंता जो है एक भारतीय पेशेवर खिलाड़ी, कौन खिलाड़ी है? तो ये है टेबल टेनिस से इनको राजीव गांधी खेल रत्न मिला है। नेक्स्ट है कि इंडियन प्रीमियर लीग मैच में दो मेडन ओवर की गेंदबाजी करने वाला प्रथम गेंदबाज कौन सा है? यानी कि आईपीएल में दो मेडन ओवर डालने वाला कौन है? तो वो है ये मोहम्मद सिराज है। शहीदी सभा त्यौहार निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा मनाया जाता है? तो शहीदी त्यौहार मनाया जाता है पंजाब सरकार के द्वारा। नेक्स्ट है कि बाण भट्ट ने राजा डेस की जीवनी लिखी, तो बाण भट्ट हर्षवर्धन की जीवनी लिखी थी। निम्नलिखित में से कौन grand parents bag of stories की लेखिका है? तो grand parents bag of stories की लेखिका है ये है ये सुधा मूर्ति। नेक्स्ट है भारत में किस निर्जन द्वीप में एक पक्षी अभ्यारण्य स्थित है? तो किस निर्जन द्वीप में पक्षी अभ्यारण्य स्थित है? तो पिट्टी द्वीप में स्थित है ये। निम्नलिखित में से किस वास्तुकार को ब्रिटिश काल के दौरान नई दिल्ली के मुख्य भागों में इमारतों की योजना बनाने और उन्हें डिजाइन करने का श्रेय दिया जाता है? तो वो कौन है? एडविन लुटियंस है। जैसे राष्ट्रपति भवन का डिजाइन किसने किया था? तो यही एडविन लुटियंस ने किया था। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा द्वीप यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल में जिसमें मुख्य रूप से हिंदू भगवान शिव को समर्पित गुफा मंदिरों का संग्रह है? तो ये है कहाँ? एलिफेंटा द्वीप में है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सा समुद्री बंदरगाह हिंद महासागर में स्थित नहीं है? तो हिंद महासागर में स्थित नहीं है ये मनीला फिलीपींस में, ये जो है हिंद महासागर में स्थित नहीं है। नेक्स्ट है कि इसरो का प्रस्तावित शुक्रयान मिशन कौन से ग्रह के अध्ययन के लिए है? तो शुक्रयान मिशन किसका है? तो शुक्र ग्रह के अध्ययन के लिए। इसरो का मुख्यालय बेंगलुरु में। ओलंपिक रिंग पहली बार सार्वजनिक रूप से देश में प्रस्तुत किया गया था। तो ओलंपिक रिंग जो होता है तो वो कब प्रस्तुत किया था? पहली बार 1913 में। नेक्स्ट है स्क्रब टाइफस रोग एक प्रकार के डैश के कारण होता है। तो स्क्रब टाइफस जो रोग होता है ये होता है जीवाणु के कारण, बैक्टीरिया के कारण होता है। नेक्स्ट है कि अकबर के दरबार के नौ रत्नों में शामिल महेश दास निम्न में से किस नाम से लोकप्रिय था? तो महेश दास किसको कहा जाता था? बीरबल को। नेक्स्ट है 27, अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में आर्थिक विज्ञान में 2020 का स्वीरी सेज स्वेरी जेस है ना रिक्स बैंक पुरस्कार संयुक्त रूप से देश को प्रदान किया गया था। तो ये दिया गया था पॉल आर मिलग्राम और रॉबर्ट बी विल्सन को दिया गया था, है ना। स्वीरी जेस रिक्स बैंक पुरस्कार किसे दिया गया था? पॉल मिलग्राम और रॉबर्ट विल्सन को। नेक्स्ट है कि इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया 2019-20 ने देश के विचार को एक सार्वजनिक हित के रूप में पेश किया जिसे अधिक उपयोग के साथ बढ़ाया जा सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ये विश्वास के साथ, है ना। इकोनॉमिक सर्वे ऑफ इंडिया जो 2019-20 ने विश्वास के विचार को एक सार्वजनिक हित के रूप में पेश किया जिसे अधिक उपयोग के साथ बढ़ाया जा सकता है। नेक्स्ट है कि मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय ने किस वर्ष में बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी ईस्ट इंडिया कंपनी को अनुदान स्वरूप देने का फरमान जारी किया था? तो ये किया था उन्नीस सत्रह सौ पैंसठ में, है ना। सत्रह सौ पैंसठ में जो शाह आलम द्वितीय था ये बंगाल, बिहार और उड़ीसा को दीवानी ईस्ट इंडिया कंपनी को अनुदान स्वरूप देने का फरमान जारी किया था। निम्नलिखित में से कौन एक पेशेवर बिलियर्ड्स खिलाड़ी है? तो ये पंकज आडवाणी जो है ये बिलियर्ड्स खिलाड़ी है। नेक्स्ट है, यदि प्रकाश एक दूसरे के सामने रखे गए तो दो दर्पणों से परावर्तित होती हो हो तो वो क्या कितने प्रतिबिंब बनेंगे? तो देखिए दो समांतर अगर एक दूसरे के सामने रखा है दो दर्पण तो वो प्रतिबिंब कितना बनेगा? अनंत प्रतिबिंब बनेगा। नेक्स्ट है कि मोहनजोदड़ो में मिले अब महान स्नानागार को डैश की परत चढ़ाकर जलरोधी बनाया गया था। तो मोहनजोदड़ो को जलरोधी किसकी परत चढ़ाकर बनाया गया था? तो इसमें ये प्राकृतिक चारकोल की परत चढ़ाया गया था, है ना। महान स्नानागार कहाँ मिला है? तो मोहनजोदड़ो में। मोहनजोदड़ो का अर्थ होता है क्या? मृतकों का टीला। नेक्स्ट है कि भीमा देवी को समर्पित प्राचीन मंदिर कहाँ स्थित है? तो भीमा देवी को समर्पित प्राचीन मंदिर ये स्थित है पिंजौर हरियाणा में। अधिवृक्क ग्रंथियां मानव शरीर के किस अंग में स्थित होती है? तो अधिवृक्क ग्रंथ है यानी एड्रिनल ग्रंथि ये कहाँ होती है? तो ये वृक्क में होता है, यानी किडनी में ये होता है, ठीक है, किडनी में होता है। नेक्स्ट है कि भारत के किस राज्य में माणिक्य वंश का शासन था? तो माणिक्य वंश का शासक था ये त्रिपुरा में। विभिन्न देशों को वर्गीकृत करने में विश्व बैंक द्वारा उपयोग किया जाने वाला मुख्य मापदंड निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये प्रति व्यक्ति आय। जैसे कि विभिन्न देशों के वर्गीकृत करने में विश्व बैंक द्वारा उपयोग किया जाने वाला मुख्य मापदंड, तो उसका क्या क्या किया जाता है? तो वो प्रति व्यक्ति आय से। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारतीय संसद में मंत्रिपरिषद की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों का वर्णन करता है? तो मंत्रिपरिषद की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों का वर्णन करता है अनुच्छेद चौहत्तर में। नेक्स्ट है राज्यों की परिषद राज्यसभा में कामकाज की प्रक्रिया और आचरण के किस नियम के तहत राज्यसभा के सभापति उपसभापति के पैनल में छह सदस्यों को नामित करते हैं, जिनमें एक सभापति और उपसभापति दोनों की अनुमति में सदन की अध्यक्षता करता है? तो ये होता है नियम आठ के द्वारा, है ना। नेक्स्ट है कि कुल भौगोलिक क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में वन आच्छादन के संदर्भ में द्विवार्षिक भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत के शीर्ष पांच राज्यों में से एक नहीं है? किसका? तो वो वन वन आच्छादन के संदर्भ में। तो इसका ऑप्शन देखते हैं, इसमें से पांच राज्यों में, शीर्ष पांच राज्यों में से कौन सा नहीं है? तो ये शीर्ष पांच राज्यों में से वन आच्छादन में कौन सा नहीं है? तो इसका आंसर क्या होगा? देखिए क्वेश्चन क्या फिर से पढ़ते हैं ना। कुल भौगोलिक क्षेत्र के प्रतिशत के रूप में वन आच्छादन के संदर्भ में द्विवार्षिक भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत के शीर्ष पांच राज्यों में से एक नहीं है? तो भारत सरकार की वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अनुसार तो वन स्थिति में तो मध्य, इसका आंसर दिया मध्य प्रदेश, लेकिन मध्य प्रदेश तो होना चाहिए। मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा वन कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है, ठीक है। सबसे ज़्यादा वन क्षेत्र, वन सबसे ज़्यादा वन कहाँ है? मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो ये याद ध्यान रखना है, इसका आंसर में कन्फ्यूजन है, है ना। तो आगे देखते हैं, नेक्स्ट है कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी और सरोगेसी बोर्ड के विशेषज्ञ सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये है डॉक्टर आर जी पटेल को, है ना। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी और सरोगेसी बोर्ड के विशेषज्ञ सदस्य के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो आर जी पटेल को। नेक्स्ट है कि विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस ये मनाया जाता है दो अप्रैल को। नेक्स्ट है कि तेलंगाना सरकार के नगरपालिका प्रशासन और शहरी विकास मंत्रालय ने हैदराबाद और उसके आसपास के कितने जल निकायों के कायाकल्प और विकास के लिए एक कार्यक्रम शुरू किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये पचास, है ना। इसका करेक्ट आंसर होता है ऑप्शन नंबर डी, यानी तेलंगाना सरकार के नगरपालिका प्रशासन और शहरी विकास मंत्रालय ने हैदराबाद और उसके आसपास के कितने जल निकायों के कायाकल्प, तो पचास। नेक्स्ट है कि नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? तो मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में ये अमित छत्री को नियुक्त किया गया था।
ये क्या वार्षिक भारतीय श्रीलंका द्विपक्षीय समुद्री सैन्य अभ्यास जो है स्लाइनेक्स 2023 का कौन सा संस्करण कोलंबो श्रीलंका में आयोजित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर है दसवां संस्करण, ठीक है। अब डायरेक्ट क्वेश्चन इससे ज़्यादा महत्वपूर्ण ये पूछ लिया जाता है सलाइनेक्स जो है सैन्य अभ्यास किसके किसके बीच है? तो भारत और श्रीलंका के बीच है, ये ध्यान रखना है ना। नेक्स्ट है दूसरी G twenty tourism working group, तो टूरिज्म वर्किंग ग्रुप की बैठक किस शहर में शुरू हुई? तो ये शुरू हुआ था नई, ये सिलीगुड़ी में ना। दूसरे टूरिज्म वर्किंग ग्रुप जो है की बैठक शुरू हुआ था सिलीगुड़ी में। नेक्स्ट है रक्षा मंत्रालय ने देश का रक्षा क्षमताओं को बढ़ाने के लिए घरेलू उत्पादकों के साथ लगभग चौवन सौ करोड़ रुपए की कुल लागत पर कितने अनुबंधों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो तीन अनु-, अनुबंधों पर हस्ताक्षर किए हैं। नेक्स्ट है कि नई दिल्ली में दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना के तहत कैप्टिव एम्प्लॉयर्स नामक एक अनूठी पहल किसने शुरू की? तो ये गिरिराज सिंह ने शुरू किया था। कहाँ? तो नई दिल्ली में दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना के तहत कैप्टिव एम्प्लॉयर्स नामक एक अनूठी पहल शुरू किया था गिरिराज सिंह ने। नेक्स्ट है कि solar energy corporation of India limited को dash central public sector enterprise का दर्जा दिया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर है कि मिनी रत्न कैटेगरी वन का दर्जा दिया गया है। Solar energy corporation of India limited को mini Ratna category one central public sector enterprise का दर्जा दिया गया है। नेक्स्ट एक दस दिवसीय सांस्कृतिक उत्सव सौराष्ट्र तमिल संगम किस राज्य में शुरू हुआ? तो ये गुजरात के ये सोमनाथ में शुरू हुआ था। कंबन कंबम पन्नीर थराचाई, जिसे कबम अंगूर के नाम से भी जाना जाता है, को भौगोलिक संकेत जीआई टैग मिला है। तो कुंबुम अंगूर किस राज्य का अंगूर है? तो कुंबुम अंगूर जो है ये है कहाँ का? तमिलनाडु का ये जीआई टैग मिला है, ये कुंबुम अंगूर तमिलनाडु का है। नेक्स्ट है कि भारत का नया नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कौन सा है? तो ये है कुडनकुलम, कहाँ है? तमिलनाडु में। मीथेन का प्रतीक क्या है? सी एच फोर है, इसे मार्स गैस भी कहा जाता है। नेक्स्ट है केल्विन पैमाने पर पानी का हिमांक क्या होता है? तो केल्विन पैमाने पर यानी कि पानी कितने डिग्री पर ये केल्विन पर जमता है, तो इसका करेक्ट आंसर है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच केल्विन पर। और सेल्सियस में जीरो और फॉरेनहाइट में कितने पर हिमांक है उसका बत्तीस डिग्री। नेक्स्ट है कि कोशिका की खोज किसने किया था? तो कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। और कोशिका के केंद्र की खोज किसने किया? रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से किस अंग की व्याधियों के निदान के लिए ईईजी परीक्षण किया गया था, यानी कि ईईजी यानी इलेक्ट्रो एनसेफलोग्राम का परीक्षण किया गया था। तो ये ईईजी किससे संबंधित है? तो ये मस्तिष्क से संबंधित है, ठीक है, ईईजी मस्तिष्क से संबंधित है। और एक आता है ईसीजी इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, ये है किससे? हृदय से संबंधित है। फास्फोरस की परमाणुकता क्या है? तो फास्फोरस की परमाणुकता ये चतुष्परमाणुक है। नेक्स्ट है कि श्वास नली इनमें से किस मानव तंत्र का एक भाग है? तो श्वास नली ये तो श्वसन तंत्र का भाग है। निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि इंसुलिन हार्मोन का स्राव करता है? तो इंसुलिन कहाँ से स्रावित होता है? अग्नाशय से होता है। इसका करेक्ट आंसर हो गया डी। निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंगे हैं? तो एक्स किरणें जो है विद्युत चुंबकीय तरंगे। दम्मा जो होता है वो शरीर के किस अंग का विकार है? तो दम्मा जो है ये श्वसन तंत्र का विकार है। लाई डिटेक्टर, लाई डिटेक्टर मतलब लाई में झूठ, झूठ बोलने वाला जो पता लगाने वाला वो क्या होता है? वो मशीन होता है, पॉलीग्राफ होता है। नेक्स्ट है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में वर्कबुक डैश का एक संग्रह होता है। तो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में वर्कबुक जो होता है वो वर्कशीट होता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 63, थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? तो थायरोक्सिन के संश्लेषण के लिए आवश्यक है आयोडीन। प्रोटियम में कितने न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं? तो इसमें जीरो न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं, ठीक है। जैसे प्रोटियम है ना, ये हाइड्रोजन के समस्थानिक तीन समस्थानिक होता है ना, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम। तो प्रोटियम में केवल एक प्रोटॉन रहता है, न्यूट्रॉन इसमें नहीं रहता है। नेक्स्ट है कि वायु में मौजूद निम्नलिखित में से कौन सा तत्व चांदी की वस्तुओं को काला कर देता है जब वे वायु के संपर्क में आती है? तो वो कौन सा है? तो वो है गंधक, है ना। इसका करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। वायु में मौजूद निम्नलिखित में कौन सा तत्व? तो गंधक जो है चांदी की वस्तुओं को काला कर देता है। निम्नलिखित में से कौन सा यह निर्धारित करता है कि रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुई है? तो आकार में परिवर्तन जो होता है ये रासायनिक अभिक्रिया नहीं हुई है, इसमें ये निर्धारित नहीं करता। बाकी गैस की उत्पत्ति, रंग में परिवर्तन और अवस्था में परिवर्तन, ये रासायनिक परिवर्तन का एक उदाहरण हो जाता है। नेक्स्ट है परमाणु ऊर्जा अधिनियम डैश नाभिकीय शक्ति उत्पादन को निजी नियंत्रण को प्रतिबंधित करता है। तो परमाणु ऊर्जा अधिनियम जो है ये कब आया था? उन्नीस सौ बासठ जो है ये नाभिकीय शक्ति उत्पादन के निजी नियंत्रण को प्रतिबंधित करता है। नेक्स्ट है कि कौन सा एक कंप्यूटर के संदर्भ में आउटपुट डिवाइस है? तो आउटपुट डिवाइस है इसमें से ये प्लोटर जो है ये आउटपुट डिवाइस है, बाकी ये सब इनपुट डिवाइस है। नेक्स्ट है कि इनमें से किस प्रकार के अंगों की बुनियादी संरचना एवं उत्पत्ति समान होती है किंतु उनके कार्य भिन्न भिन्न होते हैं, तो उसे कहा जाता है समजात, है ना, होमोलोगस यानी समजात कहा जाता है, जिसका क्या आता है उत्पत्ति और संरचना समान होती है लेकिन उसका कार्य जो है वो अलग-अलग होता है। नेक्स्ट है कि लैंगिक प्रजननशील प्राणियों में समान गुण के वंशाणुओं के कितने प्रतिरूप मौजूद होते हैं? तो दो प्रतिरूप मौजूद होते हैं। नेक्स्ट है world wide web W W जो है ये इसका आविष्कार कब हुआ था? तो इसका आविष्कार कब हुआ, किस वर्ष में इसका किया गया था? तो उन्नीस सौ नवासी में। और डब्ल्यू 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 का आविष्कार किसने किया था? टिम बर्नर्स-ली ने। और एच टी टी पी का भी आविष्कार टिम बर्नर्स-ली ने किया था। पाइक नृत्य इनमें से किस राज्य से संबंधित है? तो पाइक नृत्य कहाँ का? ये है उड़ीसा का है। भारत के निम्नलिखित में से किस एनजीओ को 2019 के लिए संयुक्त राष्ट्र के इन इक्वेटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इक्वेटर पुरस्कार से सम्मानित किया गया किसको? डेक्कन डेवलपमेंट सोसाइटी को। नेक्स्ट है कि पाकिस्तान नाम किस वर्ष में गढ़ा गया था? तो पाकिस्तान नाम गढ़ा गया था 1933 में। पाकिस्तान शब्द किसने दिया था? तो रहमत अली ने दिया था। भारत के संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए संविधान सभा ने देश को मसौदा समिति का गठन किया था। तो ये 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मसौदा समिति का गठन किया था। नेक्स्ट है कि भारत महात्मा गांधी ने किस पुस्तक में लिखा है कि भारत में ब्रिटिश शासन भारतीयों द्वारा किए गए विस्तारित सहयोग का परिणाम था? तो ये हिंद स्वराज पुस्तक में लिखा था कि भारत में ब्रिटिश शासन भारतीयों द्वारा किए गए विस्तारित सहयोग का परिणाम था। दिसंबर 2022 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार केंद्रीय मंत्रिमंडल के संसदीय मामलों के मंत्री कौन थे? तो प्रहलाद जोशी थे। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा विषाणु जनित रोग है, यानी वायरस से होने वाला रोग कौन नहीं है पूछा है। तो ये हैजा जो है ये बैक्टीरिया से होता है, बाकी डेंगू बुखार, जुकाम और एड्स ये सब वायरस से होने वाला रोग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 79, 1946 में ब्रिटिश सरकार द्वारा एक कैबिनेट मिशन भारत भेजा गया था, जिसमें कितने सदस्य था? तो 3 सदस्य था। और कैबिनेट मिशन 1946 में आया था, उसका अध्यक्ष कौन था? सर पेंथिक लॉरेंस था। गुजरात के अरुणाचल प्रदेश के समय और, अ, गुजरात से अरुणाचल प्रदेश के बीच का जो समय का अंतराल होता है वो कितना होता है? तो 2 घंटे का होता है। नेक्स्ट है कि भारतीय संविधान के संबंध में कौन सा कथन सत्य है? तो भारतीय संविधान के समय जो संदर्भ में ये जो है मौलिक अधिकार न्यायसंगत होते हैं, जबकि राज्य के नीति निर्देशक तत्व ये गैर न्यायसंगत होते हैं, ये सही है। नेक्स्ट है कि आरबीआई द्वारा आभासीय वित्त प्रतिभूतिकरण बाजार के विकास हेतु गठित समिति के अध्यक्ष कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर है ये हर्षवर्धन है। नेक्स्ट है कि इंटरनेट में डैश का उपयोग किया जाता है, तो इंटरनेट में पैकेट स्विचिंग का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना देश देशों द्वारा संयुक्त राष्ट्र चार्टर पर हस्ताक्षर के माध्यम से की गई थी। तो ये 50 है ना, यानी कि संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना जो है 50 देशों द्वारा संयुक्त राष्ट्र चार्टर पर हस्ताक्षर के माध्यम से किया गया था। भीमबेटका की गुफाओं की खोज कब हुई थी? तो भीमबेटका की गुफाओं की खोज हुआ था उन्नीस सौ सत्तावन अंठावन में हुआ था। भीमबेटका की गुफा की खोज किसने किया था? तो श्रीधर वाकनकर ने किया था। तो दोस्तों इस तरह से सेट नंबर 14 का जीके और science का पूरा 85 क्वेश्चन होता है समाप्त। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहे, मुस्कुराते रहे। जय हिंद दोस्तों।